अस्सलाम वालेकुम। In this video we will discuss punitive and reformative treatment of criminals. ये क्वेश्चन जो है ये आया होता है Sociology और criminology में आ, के सब्जेक्ट में दिया गया है और ये CSS और LLB के एग्ज़ाम में बार बार पूछा जाता है। तो सबसे पहले हम आउटलाइन देख लेते हैं कि जो हम इस टॉपिक इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि पहले हम डेफिनेशन देखेंगे punishment की, फिर Punitive Treatment की, फिर कैरेक्टरिस्टिक ऑफ Punitive जस्टिस जो है वो हम देखेंगे। देन हमारे पास आ जाता है REFORMATORY TREATMENT, फिर DIFFERENT METHODS क्या हैं REFORMATORY TREATMENT के वो हम देखेंगे। इसमें Parole आ जाता है, Probation है, Pardon है, Commutation of Sentence है, Juvenile Justice Laws है। फिर आगे हम देख लेते हैं कि इसकी ड्रॉबैक क्या है इस रिफॉर्मेटिव थ्योरी ऑफ punishment के, वो हम इस वीडियो में देखेंगे। तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि डेफिनेशन क्या है punishment की। इसकी punishment के जब हम डिफ़ाइन करने लेते हैं कि punishment, तो हमारे माइंड में क्या आता है कि जब भी कोई पर्सन क्राइम हमारे जब भी punishment का वर्ड आता है तो उसके साथ क्राइम आ जाता है। तो क्राइम क्या है? Any act or omission forbidden by law. तो जब भी कोई पर्सन कोई ऑफेंस कमिट करता है, कोई क्राइम कमिट करता है या कोई ऐसा एक्ट करता है जो कि वायलेट करता है किसी भी law को, या फिर अगर वो पर्सन ड्यूटी बाउंड होता है कोई काम करने का, लेकिन वो लीगली ड्यूटी बाउंड होता है लेकिन वो वो काम नहीं करता, तो फिर क्या है कि उस पर्सन को सैंक्शन इम्पोज की जाती है in the form of fine, penalty और कन्फाइनमेंट। अब ये जो सैंक्शन दी जाती है, उस पर्सन को सज़ा दी जाती है, ये कोई भी पर्सन उठ के नहीं दे सकता, ये सोसाइटी का कोई भी मेंबर उठ के नहीं दे सकता, बल्कि जो कोर्ट होती है वो अपनी जजमेंट में सेंटेंस जो है वो पास करती है और फिर जो लॉफुल अथॉरिटीज़ होती हैं वो आगे इस सेंटेंस को इम्पोज करती हैं। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है कि punitive and reformative treatment of criminals. इसमें अब आगे हम देख लेते हैं कि Punitive Treatment जो है वो क्या है। अब प्यूनिटिव जो है ये डिस्क्राइब करता है कि कोई भी punishment जब इन्फ्लिक्ट की जाए। अब प्यूनिटिव का वर्ड आएगा तो इसमें हमारे माइंड में आता है कि इन्फ्लिक्टिंग, इन्वॉल्विंग और एमिंग एट punishment. अब प्यूनिटिव डैमेजेस जो होते हैं या प्यूनिटिव जो punishment होती है या Punitive Treatment जो होता है उसका एक ही पर्पज़ होता है कि जिस पर्सन ने कोई भी क्राइम कमिट किया, ऑफेंस कमिट किया है या इलीगल कोई भी एक्ट किया है तो उसको सबक सिखाया जाए ताकि वो आगे चलकर कोई भी क्राइम कमिट ना करे और वो सोसाइटी में अपना एक पॉजिटिव रोल जो है वो प्ले करे। अब प्यूनिटिव जस्टिस की जब हम बात करते हैं तो ये in the form of retributive justice है कि आप जितनी क्राइम जो है वो ग्रेव होगा, जितने क्राइम की ग्रेविटी होगी उतनी ही सीवियर पनिशमेंट उसको दी जाएगी ऑफेंडर को। तो अब इसमें जो रेट्रीब्यूटिव जस्टिस जो है ये पनिशमेंट का, इसमें वो कहता है कि जब कोई ऑफेंडर कोई लॉ ब्रेक करता है तो फिर जस्टिस जो है वो रिक्वायर करता है कि उस ऑफेंडर को पनिश किया जाए, उसे सफ़र किया जाए उतनी ही पेन जितनी उसने काज की है किसी दूसरे बंदे को। तो ये इसका पर्पस, जो बेसिक पर्पस हर पनिशमेंट की थ्योरी का बेसिक पर्पस होता है कि फ्यूचर क्राइम्स को रोकना और सोसाइटी में एक सबक और एग्जाम्पल सेट करना कि अगर आप क्राइम करेंगे तो आपको ये पनिशमेंट मिलेगी। अब सोसाइटी में क्या है कि बहुत सारे लोग होते हैं वो क्राइम कमिट नहीं किया होता, लेकिन क्राइम कमिट करने के बारे में सोच रहे होते हैं या उनके माइंड में क्रिमिनल एक्टिविटीज़ आ रही होती हैं या थॉट्स आ रही होती हैं या प्लानिंग कर रहे होते हैं। जब भी आप किसी पर्सन को सज़ा देते हैं तो वो फिर दूसरी सोसाइटी के लिए एक लेसन हो जाता है कि हमने आगे चलकर ये क्राइम्स जो हैं ये कमिट नहीं करने। इसके आगे हम देख लेते हैं कि Punitive जस्टिस जो है इसकी करेक्टरिस्टिक क्या है। अब इसकी करेक्टरिस्टिक में आ जाता है कि ये बिलीफ है कि पनिशमेंट जो है एक पर्सन के जो एक्शन है, फ्यूचर एक्शन जो है उनको बदल देता है। यानी अगर एक पर्सन जो है उसने कोई क्राइम कमिट किया है या उसका क्रिमिनल बिहेवियर है तो ये जो Punitive जस्टिस है ये बिलीफ रखते हैं कि इस तरीके से इस ट्रीटमेंट के ज़रिए वो पर्सन फ्यूचर में कोई क्राइम कमिट नहीं करता। फिर क्या है कि जो पनिशमेंट है वो उस पर्सन में सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी पैदा कर देती है। उसके माइंड में आ जाता है कि अगर मैं कोई भी इलीगल एक्ट करूँगा या कोई क्राइम करूँगा सोसाइटी में तो मुझे उसकी पनिशमेंट मिलेगी। फिर इसके अलावा ये है कि जो बिहेवियर होता है क्रिमिनल बिहेवियर उस ऑफेंडर का, अब उसका जो क्रिमिनल बिहेवियर होता है उसमें वो होता है कि वो हैबिचुअली क्राइम कमिट करता रहता है, या आप किसी पर्सन ने कोई क्राइम कमिट किया आप उसको सज़ा नहीं दोगे तो जिस प्लेयर के लिए, जिस रिवॉर्ड के लिए उसने क्राइम कमिट किया है तो वो दोबारा बार बार वही करता रहेगा। तो Punitive जस्टिस कहता है कि उसका जो क्रिमिनल बिहेवियर है उसको वहाँ पे रोकना है और उसका वो बिहेवियर चेंज करना है। फिर आगे ये बिलीफ रखते हैं कि जितनी ग्रेव जो है वो क्राइम की ग्रेविटी होगी, जितना सीवियर क्राइम कमिट किया जाएगा उतनी ही सीवियर अगर पनिशमेंट मिलेगी तो ये एक सोसाइटी में जो विक्टिम है वो सेटिस्फाइड होंगे, एक सोसाइटी में मॉडल सेट हो गया, एक एग्जाम्पल सेट होगी। तो ये है करेक्टरिस्टिक इसकी Punitive जस्टिस की। अब इसमें एक और चीज़ आ जाती है कि Punitive जस्टिस की करेक्टरिस्टिक में कि इसमें आ जाता है कि आप जब कोई भी Punitive Treatment कर रहे होते हैं तो उसमें उस पर्सन को रिमूव कर दिया जाता है from the society in the form of imprison और confinement in some penal institution.
अब आगे हमारे पास आ जाता है रिफॉर्मेटरी ट्रीटमेंट। अब रिफॉर्मेटरी ट्रीटमेंट में क्या होता है कि रिफॉर्मेटरी ट्रीटमेंट एक करेक्शनल इंस्टीट्यूशन है for the treatment, training and social rehabilitation of young offender. अब रिफॉर्मेटरी थ्योरी जो है ये कंसीडर करती है कि पनिशमेंट जो है ये क्यूरेटिव होनी चाहिए, रेमेडियल होनी चाहिए, थेराप्यूटिक होनी चाहिए और बेनिफिशियल होनी चाहिए इससे ज़्यादा, डेटरेंट से ज़्यादा। यानी डेटरेंट तो ये है कि आपने एक क्राइम कमिट करने से रोक दिया है, लेकिन जो रिफॉर्मेटरी है कि आपने उसका बिहेवियर ही चेंज कर दिया, एक नेगेटिव बिहेवियर से आपने एक पॉजिटिव बिहेवियर में उसको कन्वर्ट कर दिया और वो एक बेनिफिशियल पर्सन हो गया है for himself and for the society. So reformatory theory ये कहती है ये कहती है कि एक क्राइम जो है आप इसको एज ए डिजीज़ ट्रीट करेंगे। अब एक पर्सन को अगर कोई डिजीज़ हो जाती है तो आप, आप उस डिजीज़ को क्योर करने के लिए उस पर्सन को मारते नहीं हैं, बल्कि उस स्पेसिफिक डिजीज़ का आप इलाज करते हैं, ठीक है। उससे क्या होता है कि एक हेल्दी पर्सन सामने आता है। तो इसी तरह ये क्राइम जो है ये एक डिजीज़ की तरह है, इसमें आप उस पर्सन को मारेंगे नहीं या सोसाइटी से रिमूव नहीं करेंगे, बल्कि उसका ट्रीटमेंट करेंगे विद द मेडिसिन्स, ताकि वो आगे चल के एक पॉजिटिव पर्सन, एक रिफॉर्मेटरी पर्सन सोसाइटी में बन के आए। वो कहते हैं अब इस रिफॉर्मेटरी थ्योरी में कहते हैं कि अगर हम आई फॉर एन आई के रूल पे चलें तो फिर पूरी दुनिया जो है वो अंधी हो जाएगी। तो ये एक कोई ट्रीटमेंट नहीं है, ये कोई क्राइम को रोकने का तरीका नहीं है। अब यहाँ पे कहते हैं कि इस सिस्टम है क्रिमिनल जस्टिस का, ये रिफॉर्मेटरी एक सिस्टम है क्रिमिनल जस्टिस का जो फोकस करता है कि ऑफेंडर्स की रिहेबिलिटेशन पे through conciliation with the victim and the community at large. अब रिफॉर्मेटरी या रिस्टोरेटिव थ्योरी ऑफ पनिशमेंट जो है ये uh, इस बात पे यकीन करती है कि जो ऑफेंडर्स हैं उनको रिफॉर्म किया जाए बाय मेथड ऑफ इंडिविजुअलाइजेशन। अब ये थ्योरी कहती है कि जब भी आप किसी ऑफेंडर को कोई पनिशमेंट देंगे, उसने कोई क्राइम कमिट किया है या कोई इलीगल एक्ट किया है अगेंस्ट द लॉ, तो फिर आप इन चीज़ों पे फोकस करेंगे। जो कोर्ट होगी, जो अथॉरिटी होगी, जो पनिशमेंट दे रही होगी, वो इन चीज़ों को माइंड में रखेगी कि ऑफेंडर की एज क्या है। नेक्स्ट देखेंगे कि ऑफेंडर का करेक्टर क्या है, फिर आगे देखेंगे कि उसने क्राइम कौन सा कमिट किया है, फिर क्राइम कमिट करने करते वक्त कौन सी सरकमस्टांसेस थी, उसकी मेंटल कंडीशन क्या थी, वो क्या सोच रहा था और कौन सा सोसाइटी का प्रेशर था। ये तमाम चीज़ें माइंड में रखते हुए वो उसको पनिशमेंट इम्पोज करेंगे। तो ये जो रिफॉर्मेटरी थ्योरी है ये एम करती है रिहेबिलिटेशन ऑफ ऑफेंडर, कि उन्हें एक लॉ अबाइडिंग मेंबर सोसाइटी का बनाया जाए। तो यहाँ पे आ जाता है कि ये जो पनिशमेंट है, जब रिफॉर्मेटरी मेथड हमारे पास आ जाती है तो ये पनिशमेंट प्राइमरली जो यूज्ड होती है in the cases of juvenile delinquents होती है, फिर फर्स्ट ऑफेंडर्स होती है, फिर वीमेन में ये पनिशमेंट ज़्यादा ये चीज़ें देखी जाती हैं कि हम इसको प्रैक्टिकली जो देख रहे होते हैं वो जुवेनाइल डिलिक्वेंट्स में देख रहे होते हैं, फर्स्ट ऑफेंडर्स में और वीमेन में। अब आगे हम देख लेते हैं कि डिफरेंट मेथड्स जो हैं रिफॉर्मेटरी ट्रीटमेंट के CRIMINALS के वो कौन से हैं कि Parole है, Probation है, Pardon है, Commutation of Sentence है, Juvenile Justice Laws है, फिर रिफॉर्मेटरी थ्योरी ऑफ punishment है। फिर आगे इसके ड्रॉबैक्स भी हैं कि ये Habitual Offenders के लिए नहीं है, Death Sentence हो, फिर Pakistan जैसी कंट्री के लिए नहीं है। तो अब हम आगे इनको वन बाय वन डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले हमारे पास आ जाता है Parole. अब Parole क्या है? ये है और किसी भी ऑफेंडर को रिलीज़ करना ऑन द टेम्परेरी और परमानेंट बेसिस उसके गुड बिहेवियर की वजह से। कोई उसको इम्प्रिजनमेंट हुई है, कोई पनिशमेंट हुई है, तो उस पनिशमेंट से उसको रिलीज़ कर देना उसके गुड बिहेवियर को देखते हुए। अब Parole जो है इसका पर्पस क्या है, ये क्यों जो ऑफेंडर्स हैं उनको जो रिलीज़ किया जाता है, जिन ऑफेंडर्स का गुड बिहेवियर होता है उनको रिलीज़ क्यों किया जाता है? इसके पीछे पर्पस जो होता है कि ये एज ए मोटिवेशन होता है एक दूसरे ऑफेंडर्स के लिए कि वो अपना जो रास्ता है वो ठीक करें और जल्दी जेल से बाहर आएँ, उन इम्प्रिजनमेंट से बाहर आने की कोशिश करें और अपनी जो पनिशमेंट है उसको कम करवाएं। फिर दूसरा क्या है इसका पर्पस के जो फैमिली रिलेशन है ऑफेंडर का वो इंटैक्ट रहे। तीसरा क्या है कि ये ऑफेंडर को असिस्ट करता है कि वो सोसाइटी को पूरे तरीके से समझे और सोसाइटी को अडॉप्ट करे और उसका एक अच्छा मेंबर, पॉजिटिव मेंबर बने। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है Probation. अब Probation क्या है? ये भी रिलीज़ ऑफ ऑफेंडर है फ्रॉम डिटेंशन उसके गुड बिहेवियर की वजह से, लेकिन ये अंडर सुपरविजन है। अब इसमें क्या है Probation में कि ये अलाउ करता है प्रिजनर्स को, जो माइनर ऑफेंडर्स होते हैं, कि वो अगर गुड बिहेवियर उनका है तो उनको रिलीज़ कर दिया जाए। फिर ये जो पर्सन रिलीज़ किए जाते हैं ऑन द Probation, तो ये उस पर्सन के, ये जो Probation ऑफिसर होता है उसके सुपरविजन में, उसकी गार्डियनशिप में रहते हैं। ठीक है। अब यहाँ पे जो Probation ऑफिसर होता है उसकी ड्यूटी होती है कि वो सुपरवाइज़ करे प्रोबेशनर्स को, जो कि और उसके अलावा उनको आ, कोई फर्दर जो एम्प्लॉयमेंट है वो उनकी सिक्योर करवाए और उनकी हेल्प करे टू रिफॉर्म देमसेल्व्स। अब यहाँ पे आगे क्रिटिसिज्म भी आ जाता है रिफॉर्मेटरी थ्योरी पे। इसके क्रिटिसिज्म में वो कहते हैं कि Habitual ऑफेंडर के केस में ये यूज़ नहीं होता। फिर दूसरा क्या है कि इररेलेवेंट हो जाती है ये थ्योरी कि जब Death Sentence दी जाती है। फिर ऑफेंडर सेंट्रिक अप्रोच है। अब यहाँ पे ये यूज़फुल नहीं होता Habitual ऑफेंडर में कि अब पब्लिक इंटरेस्ट डिमांड करता है कि जो Habitual ऑफेंडर है उनकी जो क्राइम की टेंडेंसी है उसको रोका जाए, उनको पनिश किया जाए, उनको प्रोहिबिट किया जाए। लेकिन अगर रिफॉर्मेटरी थ्योरी है ये यहाँ पे Habitual Offenders पे एप्लीकेबल नहीं होती, क्योंकि उन उनकी एक नेचर बन चुकी होती है, वो बार बार क्राइम कर रहे होते हैं और सोसाइटी को बार बार नुकसान पहुंचा रहे होते हैं। तो यहाँ पे आके ये थ्योरी इर्रेलेवेंट हो जाती है। नेक्स्ट ये इर्रेलेवेंट हो जाती है कि जब Death Sentence की बात आती है। अब या किसी भी पर्सन को ने कोई ऐसा क्राइम कमिट किया है जिसमें उसको Death Sentence उसको दी गई है, तो यहाँ पे रिफॉर्मेटरी थ्योरी जो है वो इर्रेलेवेंट हो जाती है और ये Punitive सिस्टम के अंडर आ जाता है। उसके अलावा हमारे पास आ जाता है कि यह ये थ्योरी जो है ऑफेंडर सेंट्रिक अप्रोच रखती है। इसमें वो कहते हैं कि जब किसी भी ऑफेंडर को punishment दी जाती है अंडर रिफॉर्मेटरी थ्योरी तो ये अनजस्ट हो जाती है विक्टिम के लिए, विक्टिम के जो राइट्स होते हैं वो इन्फ्रिंज हो जाते हैं। अब इसमें क्या है कि कोर्ट जो है अनकॉन्शियसली जो विक्टिम के राइट होते हैं उनको इन्फ्रिंज कर रही होती है, जिसमें देखा जा सकता है कि बाज़ औक़ात विक्टिम जो है उनमें ही पैदा हो जाती है ये सेंस कि हम इस पर्सन को ख़ुद पनिश कर लें कि ये अगर पनिशमेंट नहीं दे रहे। तो यहाँ पे क्या आता है कि जो विक्टिम है उसके राइट्स भी देखे जाएं और जो ऑफेंडर है उसके राइट्स भी देखे जाएं। लेकिन ये थ्योरी ज़्यादा ऑफेंडर पे जोर देती है, इसलिए ये ऑफेंडर सेंट्रिक अप्रोच रखती है। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है कि पाक ये थ्योरी जो है ये Pakistan जैसी कंट्री में वैलिड है या नहीं। अब Pakistan एक ऐसी कंट्री है जहाँ पे पावर्टी जो है वो एक प्राइमरी रीज़न है क्राइम कमिट करने की। अगर लोगों को ये पता चल जाए कि जो प्रिजनर्स हैं वो उन लोगों से ज़्यादा कंफर्टेबल रह रहे हैं तो वो उनके ज़ाहिरी बात है उनमें ख्वाहिश पैदा होगी कि हम जाके पैटी क्राइम्स कमिट करें, माइनर क्राइम्स कमिट करें और जाके वहीं प्रिजन में जाके रहें, बजाय इसके कि हम पावर्टी में ज़लील होते रहें। तो ये एक ऑटोमेटिकली एक सोच पैदा हो जाती है। तो Pakistan जैसी कंट्री में ये वैलिड नहीं है। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है कि बैलेंस होना चाहिए इसमें। आ, आ, जब हम ऑफेंडर के राइट की बात करते हैं या प्रिजनर के राइट की बात करते हैं तो यहाँ पे आता है कि उनमें एक बैलेंस होना चाहिए। फिर नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है अब नीड ऑफ मॉडर्न टाइम जो है वो क्या है, वो ये है कि सिर्फ ऑफेंडर को ही पनिश नहीं करना बल्कि विक्टिम को भी कंपनसेट करना है। तो आगे हम देख लेते हैं जो डिफरेंट काइंड्स ऑफ punishment हैं वो हम यहाँ पे देख लेते हैं। कॉर्पोरल punishment है जो दी जाती है अंडर Punitive थ्योरी और अंडर रिफॉर्मेटरी थ्योरी, तो कंबाइन इनकी सारी punishment की डिफरेंट टाइप्स जो है वो देख लेते हैं।
जो कॉर्पोरल पनिशमेंट है ये फ़िज़िकल पनिशमेंट है। इसमें फ़िज़िकल पनिशमेंट जो है वो इम्पोज की जाती है, कैनिंग भी हो सकती है, फ्लॉगिंग भी हो सकती है, इसकी एग्जांपल्स में आ जाता है, ठीक है। अब ये कॉर्पोरल पनिशमेंट जो है ये फ़िज़िकल पनिशमेंट है। ये जब माइनर्स पे इम्पोज की जाती हैं, जैसे स्कूल में आ जाता है तो स्पैंकिंग एंड पैडलिंग वगैरह आ जाती हैं इसमें। लेकिन जब आप अडल्ट्स पे इम्पोज करते हैं तो इसमें जो प्रिजनर्स होते हैं या स्लेव्स होती हैं तो उन पे ये पनिशमेंट इम्पोज की जाती है। ये ये जो फ़िज़िकल पनिशमेंट है ये इंक्लूड करती है, इसमें फ्लॉगिंग है, ब्रांडिंग है, म्यूटिलेशंस है। तो ये प्रैक्टिस होती थी पहले इन मोस्ट सिविलाइजेशन इसको प्रैक्टिस किया जाता था डिफरेंट फॉर्म्स में। लेकिन फिर वक्त के साथ साथ जैसे ही आगे टाइम गुजरता गया तो ये पनिशमेंट, कॉर्पोरल पनिशमेंट जो है ये ख़त्म होती गई। पहले कॉर्पोरल पनिशमेंट जो होम्स में थी, जैसे कि कोई गार्डियन है, पेरेंट्स है, अडल्ट गार्डियन है, तो वो पनिश करते थे अपने बच्चों को आ, कोई भी अगर वो गलती करते थे। तो पहले होम पनिशमेंट ख़त्म की गई, फिर स्कूल कॉर्पोरल पनिशमेंट थी वो ख़त्म की गई कि जो स्कूल टीचर इम्पोज करते थे पनिशमेंट या स्कूल एडमिनिस्ट्रेटर जो थे वो पनिशमेंट इम्पोज करते थे, तो वो ख़त्म की गई। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है ट्रांसपोर्टेशन फॉर लाइफ। अब ट्रांसपोर्टेशन फॉर लाइफ जो है, पीनल ट्रांसपोर्टेशन, ये है कि जब भी कोई क्रिमिनल कोई ऑफेंस कमिट करता है, पर्सन कोई ऑफेंस कमिट करता है और कन्विक्टेड CRIMINALS जो हैं उनको क्या किया जाता था कि जिस सोसाइटी में वो क्राइम कमिट करते थे वहाँ से रिमूव कर दिया जाता था, उनको डिफरेंट जगहों पे भेज दिया जाता था, ट्रांसपोर्ट कर दिया जाता था। अब ये ज़्यादा प्रैक्टिस देखी गई थी ब्रिटिश एम्पायर के टाइम पे। तो इसमें क्या होता था कि जो ऑफेंडर्स होते थे उनको उनकी सोसाइटी से बाहर भेज देते थे, दूर किसी और मुल्क में जला वतन कर देते थे और in the form of labourers उनको भेजा जाता था। वो वहाँ जाकर बाउंडेड बाउंडेड लेबर जो थी वो करते थे। तो उसके जितनी भी अर्निंग होती थी वो स्टेट और गवर्नमेंट जो उन्हें भेजती थी उसको मिलती थी और स्पेसिफिक टाइम के लिए वो जाके वहाँ पे ये लेबर करते थे। जब उनकी पनिशमेंट कंप्लीट हो जाती थी तो फिर वो आज़ाद कर दिए जाते थे। लेकिन इसका ड्रॉबैक ये है कि जो भी ऑफेंडर्स जिनको ये पनिशमेंट दी जाती थी ट्रांसपोर्टेशन फॉर लाइफ की, तो जब उनकी पनिशमेंट ख़त्म होती थी तो उनके पास इतने रिसोर्सेज नहीं होते थे कि वो अपने घर, अपनी कंट्री में, अपनी सोसाइटी में वापस आके वहाँ पे रह सकें। तो ये इसका एक ड्रॉबैक था, ये वहाँ पे जाके कैद हो जाते थे। लेकिन इसका एक पॉजिटिव पॉइंट ये है कि ये कैपिटल पनिशमेंट से लेस सीवियर है, इस वजह से इसको पॉजिटिव देखा जाता था पहले। और ये मेथड यूज़ होता था for the criminals, debtors, military prisoners और पॉलिटिकल प्रिजनर्स के लिए। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है कैपिटल पनिशमेंट। कैपिटल पनिशमेंट का वर्ड जब भी हमारे माइंड में आता है तो हमारे माइंड में आता है डेथ पेनल्टी।
जब भी कोई पर्सन कोई क्राइम कमिट करता है तो उसको कैपिटल पनिश, सीवियर क्राइम कमिट करता है तो उसको कैपिटल पनिशमेंट दी जाती है in the form of death. तो कैपिटल पनिशमेंट जो है ये आ, सिर्फ डेथ पेनल्टी नहीं है, बल्कि इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ जो है वो भी कैपिटल पनिशमेंट में आ जाती है। आगे हमारे पास आ जाता है कि इम्प्रिजनमेंट। अब इम्प्रिजनमेंट क्या है कि किसी भी पर्सन की फ्रीडम जो है वो ख़त्म कर देना, उसको कन्फाइन कर देना एक स्पेसिफिक जगह पे और उसको रिस्ट्रिक्ट कर देना उसकी movement, so this is imprisonment. जब भी कोई पर्सन कोई क्राइम कमिट करता है तो उसको इम्प्रिजनमेंट की फॉर्म में भी सज़ा दी जाती है और इम्प्रिजनमेंट की सज़ा जो है ये तकरीबन हर कंट्री में, पूरी दुनिया में ये तरीका सज़ा का अपनाया गया है और ये इसके मुताबिक सज़ा दी जाती है। अब इम्प्रिजनमेंट में इसकी टाइप्स आ जाती हैं, सिंपल इम्प्रिजनमेंट है, रिगरस इम्प्रिजनमेंट है। तो हम देख लेते हैं कि सिंपल इम्प्रिजनमेंट क्या है। अब सिंपल इम्प्रिजनमेंट में क्या है कि ये एक इम्प्रिजनमेंट की टाइप है जिसमें कोई पर्सन जब कन्विक्टेड होता है किसी क्राइम का तो उसको प्रिजन में रखा जाता है विदाउट एनी हार्ड लेबर। और ये जो सिंपल इम्प्रिजनमेंट है ये जो माइनर क्राइम्स होते हैं या लाइटर ऑफेंसेस होते हैं उनके लिए दी जाती है। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है रिगरस इम्प्रिजनमेंट। रिगरस इम्प्रिजनमेंट क्या है, जब आप किसी पर्सन को पनिश करेंगे इम्प्रिजनमेंट तो वो उस इम्प्रिजनमेंट के साथ वो हार्ड कोई लेबर जो है वो भी करेगा। So this is called rigorous imprisonment. Next हमारे पास आ जाता है इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ। ये हमारे पास कैपिटल पनिशमेंट के तौर पे ये इम्पोज की जाती है और ये इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ जो है ये किसी भी पर्सन को जब वो कोई ऐसा क्राइम कमिट करता है जो बहुत ही सीवियर फॉर्म का होता है और तो उसको इम्पोज की जाती है और इसके बारे में कॉमनली यही कहा जाता है कि उसको पूरी ज़िंदगी के लिए जेल में डाला जाता है, लेकिन अनटिल Pardon और otherwise commuted to a fixed period. फिर हमारे पास आ जाता है सॉलिटरी कन्फाइनमेंट। अब इसमें क्या होता है कि अगर कोई प्रिजनर है, ये उन लोगों को पनिशमेंट दी जाती है जो कि बहुत ज़्यादा सीवियर क्राइम कमिट करते हैं, Habitual Offenders होते हैं, तो उन लोगों को ये पनिशमेंट दी जाती है। इसमें उनको कन्फाइन कर दिया जाता है किसी भी आइसोलेटेड प्लेस पे और उनका जो कांटेक्ट है विद अदर पर्सनस वो ख़त्म कर दिया जाता है और आउटर वर्ल्ड के साथ उनका कांटेक्ट ख़त्म कर दिया जाता है। और इसमें बिलीव किया जाता है कि ये जो सॉलिटरी कन्फाइनमेंट है इसमें जो भी पर्सन रहेगा उसमें जो फीलिंग ऑफ लोनलीनेस है वो उसमें एक रिफॉर्म पैदा करेगी और वो आगे चल के एक इस चीज़ को सोचेगा कि मैंने नेक्स्ट अपनी लाइफ में कोई भी क्राइम कमिट नहीं करना। तो सॉलिटरी कन्फाइनमेंट के बारे में कहा जाता है कि टोटल पनिशमेंट की थ्री मंथ से ज़्यादा एक्सीड नहीं करते।
नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है कि प्रिजन एंड रिलेटेड प्रॉब्लम्स। अब प्रिजन जो है उसके साथ कौन कौन सी रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं। यूजुअली हम देखते हैं कि जितनी भी punishments दी जाती हैं वो in the form of imprisonment होती है मोस्टली। तो यहाँ पे जब इम्प्रिजनमेंट जो है वो प्रिजन में जाके रखा जाता है ऑफेंडर्स को, तो उसके ड्रॉबैक्स क्या है कि ओवर क्राउडेड होती है, फिर मैल एडमिनिस्ट्रेशन और करप्शन जो है ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट करती है प्रिजन के माहौल को, ठीक है। उसके बाद लैक ऑफ रिक्रिएशनल फैसिलिटीज़ नहीं होती, फिर अनऑर्गेनाइज्ड होती है, कोई भी एजुकेशनल प्रोग्राम वहाँ पे नहीं होता, कोई भी जो वहाँ पे प्रिजन का स्टाफ होता है उनकी जो करियर प्रोग्रेशन होती है वो बहुत स्लो होती है। फिर जो प्रिजन का स्टाफ होता है उसकी ट्रेनिंग जो होती है वो लो प्रायोरिटी होती है। तो ये भी एक ड्रॉबैक है, ये प्रॉब्लम है कि प्रिजन से रिलेटेड। नेक्स्ट क्या आ जाता है कि special consideration for vulnerable prisoners, वो भी नहीं माइंड में रखा जाता कि जो वल्नरेबल प्रिजनर्स हैं उनके लिए कोई सही स्पेसिफिक इंतज़ाम किए जा सकें। नेक्स्ट हमारे पास पनिशमेंट आ जाती है इस्लामिक में, उसके हम देख लेते हैं punishments. तो इसमें किसास आ जाता है, ताज़ीर आ जाती है, हद आ जाती है। अब किसास जो है ये वर्ड ड्राइव हुआ है फ्रॉम अल कसस। इसमें क्या है कि टू फॉलो समवन्स फुटस्टेप। अब किसास में ये लिटरली इसका क्या मीनिंग है, ये to bloodshed in repetition और रेट्रीब्यूशन। अब यहाँ पे क्या है कि ये बदला लेना है, मतलब जित जितनी सीवियर क्राइम कमिट किया गया है और जितनी सीवियर हर्ट काज की गई है, बॉडी के जिस पार्ट पे हर्ट काज की गई है, जो कन्विक्ट होता है उसको उतनी ही सीवियर पनिशमेंट दी जाती है और उसके बॉडी के उन्हीं पार्ट्स पे उसको हर्ट काज की जाती है उतनी ही क्वांटिटी में, उतनी ही जितना उसने विक्टिम पे को सफ़र किया है उतना उसे सफ़र किया जाता है। अगर उसने विक्टिम की डेथ काज की है तो फिर उसको डेथ पेनल्टी दी जाती है। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है ताज़ीर। अब ताज़ीर जो है ये वो पनिशमेंट है जब हद की पनिशमेंट इम्पोज नहीं होती तो फिर ताज़ीर जो है वो पनिशमेंट वो इन्फ्लिक्ट की जाती है बाय इम्पोजिशन ऑफ फाइन और imprisonment. It is a punishment which is left to the discretion of जज। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है डेथ। अब डेथ जो है ये हाईएस्ट फॉर्म है पनिशमेंट की कि कोई भी पर्सन जिसने कोई ऐसा ऑफेंस कमिट किया है जो बहुत सीरियस नेचर का है, हीनियस क्राइम कमिट किया है, तो फिर उसको डेथ पेनल्टी दी जाती है। अब इसकी एग्जांपल में हम आ जाते हैं कि अगर उसने वेज वॉर की है अगेंस्ट Pakistan, या सडिशन की अबेटमेंट की है, या फिर मर्डर किया है, या डकैती की है अकम्पनीड विद मर्डर आ जाती है, या हाईजैकिंग की है, मतलब इस तरह के जितने भी क्राइम्स हैं वो उसने कमिट किए हैं तो फिर उसको डेथ पेनल्टी दी जाती है। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है हद। अब हद जो है ये अरबिक लैंग्वेज का एक वर्ड है जिसका मतलब है, लिटरल मीनिंग है infinitive to separate to prevent. अब इस्लामिक law में जो हदूद क्राइम्स हैं वो आ जाते हैं, अपोस्टेसी आ जाती है, रिवॉल्ट अगेंस्ट द रूलर आ जाता है, थेफ्ट आ जाता है, हाईवे रॉबरी है, अडल्ट्री है, स्लैंडर है, फिर ड्रिंकिंग अल्कोहल है। सो दीज आर ऑल हदूद क्राइम्स। तो इनकी पनिशमेंट भी दी गई है आगे, उसमें amputation of hand and feets है, फिर आगे हमारे पास आ जाता है फ्लॉगिंग है, फिर डेथ है। So these are punishment which are imposed in हदूद केसेस। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है रिहेबिलिटेशन। अब रिहेबिलिटेशन क्या होती है? रिहेबिलिटेशन हम पहले पे एक प्रीवियस वीडियो में इसको डिटेल से डिस्कस कर चुके हैं। रिहेबिलिटेशन क्या है कि जब भी कोई सेंटेंस इम्पोज की जाती है for the purpose of rehabilitation, तो उसका फोकस मेन क्या होता है कि ट्रीटमेंट करना ऑफेंडर का, उसको री एजुकेट करना, उसको गोल्स देना लाइफ में, उसको एम्प्लॉयमेंट देना, उसकी ट्रेनिंग करना, तो ताकि वो आगे चल के क्राइम फ्री लाइफ गुजार सके और पॉजिटिव रोल प्ले कर सके सोसाइटी में, और अपने लिए भी उसका पॉजिटिव रोल हो और सोसाइटी की तरफ भी उसका पॉजिटिव रोल हो। अब ये ऐसी सज़ा है जो इंक्लूड करती है कि इसमें प्रोग्राम्स आ जाते हैं, मतलब ड्रग एंड अल्कोहल रिहैब आ जाता है, मेंटल हेल्थ ट्रीटमेंट आ जाता है, फिर एंगर मैनेजमेंट आ जाता है। उसके अलावा कोर्ट जो है अगर कोई और प्रोग्राम कंसीडर करती है कि नेसेसरी है फॉर रिहेबिलिटेशन, तो वो उसको उसके पनिशमेंट में दे देती है। अब यहाँ पे ऑफेंडर जो होते हैं ये सेंटेंस किए जाते हैं टू इम्प्रिजनमेंट, और फिर उन इम्प्रिजनमेंट में जो उनके रिहेबिलिटेशन की पनिशमेंट होती है या जो भी बताया जाता है कि इस इस रिफॉर्मेटरी फॉर्म में इनको रिहेबिलिटेट करना है, तो वो मेथड इम्पोज किए जाते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है कि जो ऑफेंडर होते हैं, आ, कुछ सेंटेंसेस ऐसी होती हैं कि ऑफेंडर जो होते हैं, जो उन्होंने ऑफेंस काज किया होता है, क्राइम कमिट किया होता है, तो उसके वो जो क्राइम की काजेज़ होती हैं उनको एड्रेस किया जाता है और उसके कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर देखे जाते हैं, फिर उनका हल निकाला जाता है और उसकी काउंसलिंग की जाती है ताकि आगे चलकर वो दोबारा ये मिस्टेक ना करे। So this is end of my video. Please subscribe my channel. Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।